Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum student, you are welcome in my YouTube channel The Physics School. Student, today our discussion topic is all about the scalar or dot product of a two vector. आज के इस लेक्चर में हम लोग स्टूडेंट सीखेंगे कि दो वेक्टर का हम लोग स्केलर या डॉट प्रोडक्ट कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं। इससे पहले प्रीवियस लेक्चर में हम लोग स्टूडेंट सीख चुके हैं कि वेक्टर को मल्टीप्लाई हम लोग किस तरह से कर सकते हैं, जिसमें हम लोग ने देखा था कि अगर हम लोग दो वेक्टर को मल्टीप्लाई करें तो हमें टू डिफरेंट टाइप्स के प्रोडक्ट, दो डिफरेंट टाइप्स के रिजल्टेंट मिलते हैं। अगर कुछ ऐसी कंडीशंस थी हमारे पास कि हम लोग दो वेक्टर को मल्टीप्लाई करें तो रिजल्टेंट क्वांटिटी हमारे पास बाज़ औक़ात हमें स्केलर क्वांटिटी मिल रही थी, तो इस टाइप ऑफ प्रोडक्ट को हम लोगों ने नाम दिया था स्केलर प्रोडक्ट का। अगर हम लोग दो वेक्टर को मल्टीप्लाई करें और हमें रिजल्टेंट क्वांटिटी वेक्टर क्वांटिटी मिले तो इस टाइप ऑफ प्रोडक्ट को हम लोगों ने नाम दिया था वेक्टर प्रोडक्ट का। लेकिन आज का हमारा जो टॉपिक है वो है all about the scalar or dot product of two vectors. आइए सबसे पहले हम लोग इसको डिफाइन करते हैं। The product in which two vectors are multiplied to give a scalar resultant. ऐसा प्रोडक्ट स्टूडेंट जिसमें हम लोग दो वेक्टर को मल्टीप्लाई करें और हमारे पास जो रिजल्टेंट क्वांटिटी हो वो एक स्केलर क्वांटिटी हो, this type of product is called scalar or dot product. इस टाइप ऑफ प्रोडक्ट में हम लोग स्टूडेंट इसको नाम देंगे स्केलर और डॉट प्रोडक्ट का। इस स्केलर प्रोडक्ट को डॉट प्रोडक्ट हम लोग क्यों बोलते हैं? क्योंकि हमें पता है हम लोग इस टाइप ऑफ प्रोडक्ट में जब दो वेक्टर को मल्टीप्लाई करते हैं तो उसमें हमारे पास जो मल्टीप्लिकेशन सिंबल है वो हम लोग डॉट का यूज़ करते हैं, तभी हम लोग स्केलर प्रोडक्ट को डॉट प्रोडक्ट का भी नाम देते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले जब भी आप लोगों ने किसी भी दो वेक्टर को मल्टीप्लाई करना है स्टूडेंट, तो सबसे पहला काम जो आपका होना चाहिए, आपने उन दोनों वेक्टर की टेल को आपस में कोइंसाइड करवा देना है, मिला देना है। तो मैंने भी ये काम किया, मेरे पास यहाँ पे ये वेक्टर ए है, ये वेक्टर बी है, दोनों की टेल को यहाँ पे कोइंसाइड किया, यहाँ पे जो एंगल बन गया वो थीटा डिग्री हो गया कोई। तो आइए अब मैं मल्टीप्लाई करना चाहता हूँ ए को बी के साथ, तो इसमें एक फैक्टर है, या तो आप ए के राइट एंगल कंपोनेंट बना लें या बी वेक्टर के कंपोनेंट बना लें। तो सबसे पहले मैंने पहले केस में वेक्टर बी को उसके रेक्टेंगुलर कंपोनेंट में डिवाइड कर दिया, रिजॉल्व कर दिया। तो आपको पता है जब भी हम लोग किसी वेक्टर को उसके रेक्टेंगुलर कंपोनेंट में रिजॉल्व करते हैं तो हमारे पास मेथड बड़ा आसान सा है, हम उस वेक्टर के हेड पे जाते हैं और ड्रा करते होते हैं नॉर्मल। वो जो नॉर्मल होगा यहाँ पे स्टूडेंट, उसको हम लोग नाम देते हैं उसका vertical component of a vector. और जिस एक्सिस पे हम लोग नॉर्मल ड्रा करते हैं, ओरिजिन से लेकर उस एक्सिस तक, उस नॉर्मल तक जो कंपोनेंट बनता है उसको हम लोग स्टूडेंट नाम देते होते हैं उसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट। चूंकि यहाँ पे वेक्टर बी है, इसका vertical component B sine theta बन जाएगा, और जिस एक्सिस पे ये नॉर्मल ड्रा किया है ये बी साइन थीटा, वो बन जाएगा इसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट, जिसको हम लोग नाम देंगे B cos of theta का। तो हम लोग मल्टीप्लाई करना चाहते हैं, यहाँ पे रिजल्टेंट हमने लेना है स्केलर क्वांटिटी, तो उस टाइप ऑफ प्रोडक्ट में हम लोग दो पैरेलल वेक्टर को मल्टीप्लाई करेंगे। scalar product का मतलब ही यही है कि आप दो पैरेलल वेक्टर को मल्टीप्लाई करेंगे। तो देखिए यहाँ पे मैंने बी वेक्टर के रेक्टेंगुलर कंपोनेंट बनाए हैं, बी के हेड पे गया, ये नॉर्मल ड्रा किया, ये बी का वर्टिकल कंपोनेंट जिसको हम लोग बी साइन थीटा बोलेंगे। जिस एक्सिस पे हम लोगों ने ये परपेंडिकुलर ड्रा किया है ओरिजिन से लेकर वहां तक जो कंपोनेंट बनेगा वो उसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट बनेगा और वो होगा बी कॉस थीटा। अब देखिए ए की डायरेक्शन में कौन सा कंपोनेंट ऑफ बी आ रहा है, तो वो ज़ाहिर सी बात है यहाँ पे मैंने लिख दिया है वो है बी कॉस ऑफ थीटा। तो यहाँ पे बी कॉस थीटा और वेक्टर ए जो है दोनों पैरेलल हैं। अब ये दोनों पैरेलल हैं तो इनको मल्टीप्लाई करने के मैं यहाँ पे लिखूंगा A dot B student, A dot B इसको कैसे लिखेंगे, is equal to A, what's a magnitude of a vector A, और ब्रैकेट में मैंने यहाँ पे लिख दिया है projection of a B on A। ये जो बी कॉस थीटा स्टूडेंट इसको हम लोग नाम देंगे projection of vector B on A। तो यहाँ पे इसको अगर मैं इसकी वैल्यू लिखूं तो ये हो जाएगा A dot B is equal to A into projection of B on A is equal to B cos theta, जो कि इक्वल हो जाएगा ए बी कॉस थीटा। इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम लोग दो वेक्टर ए और बी को आपस में मल्टीप्लाई करें, उनका डॉट प्रोडक्ट लें, तो हमारे पास उसका जो रिजल्टेंट बनेगा ए बी कॉस थीटा बनेगा। ये ए क्या है, A is the magnitude of a vector A and B is the magnitude of a vector B and cos theta, theta is the angle between vector A and B। ये दोनों वेक्टर के दरमियान में एंगल हो जाएगा। यहाँ पे एक और बात मैं आपको बताता चलूँ, ये जो मैंने लिखा है ना A dot B is equal to A into projection of a B on A, ये जो projection of a B on A है इसको आप यूं भी पढ़ सकते हैं magnitude of a vector B along the direction of a A। Projection of a B on A को आप पढ़ सकते हैं magnitude of a vector B along a A। ये जो बी कॉस थीटा है स्टूडेंट, ये वेक्टर बी का मैग्नीट्यूड है, इफेक्ट है along direction of a vector A। Secondly ये हमारे पास हो गया ए डॉट बी। अगर सिमिलरली हम लोग फाइंड आउट करना चाहें बी डॉट ए, तो सिमिलरली मेरे पास ये सेकंड मेथड है जिसमें मेरे पास जो वही केस है पहले वाला, वेक्टर ए है और वेक्टर बी है। अब मैं क्या करने जा रहा हूँ, मैं वेक्टर ए के रेक्टेंगुलर कंपोनेंट बनाने जा रहा हूँ। तो वेक्टर ए के रेक्टेंगुलर कंपोनेंट बनाने के लिए मैं वेक्टर ए के हेड पे गया, दूसरे वेक्टर बी के अलोंग एक परपेंडिकुलर ड्रा किया। जो परपेंडिकुलर होता है स्टूडेंट वो होता है vertical component of a given vector. ये देखें वेक्टर ए के हेड पे गया, ये नॉर्मल ड्रा किया बी वेक्टर के ऊपर, तो ये ए का हो गया A sine of theta. किसी भी वेक्टर के रेक्टेंगुलर कंपोनेंट जब आप लोगों ने बनाने होते हैं, आप उस वेक्टर के हेड पे जाकर दूसरे वेक्टर के ऊपर, दूसरे एक्सिस के ऊपर नॉर्मल ड्रा करते हैं और वो जो नॉर्मल होता है स्टूडेंट वो vertical component of that specific vector होता है। और जिस एक्सिस पे हम लोगों ने ये बी के अलॉन्ग जो हमने a sine theta perpendicular draw किया, ए के हेड पे जाके ये ए का a sine theta vertical component हो जाएगा और जिस एक्सिस पे हम लोगों ने नॉर्मल ड्रा किया है वो हो जाएगा ए का हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट, जिसको मैं लिख दूंगा यहाँ पे ए कॉस ऑफ थीटा। तो यहाँ पे सिमिलरली वही केस मान गया कि हमने ए के वेक्टर पे, ए वेक्टर के हेड पे गए, नॉर्मल ड्रा किया बी के ऊपर, ए साइन थीटा वो ए का वर्टिकल कंपोनेंट जिस पे नॉर्मल ड्रा किया है, ओरिजिन यहाँ पे ये ओ है, ओ से लेकर उस पॉइंट तक जो ये लेंथ बनेगी स्टूडेंट वो उस वेक्टर ए का हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट हो जाएगा। तो हम लोग फाइंड कर रहे हैं scalar product, उस केस में हम लोग लिखेंगे। अब यहाँ पे देखिए मैंने कंपोनेंट बनाया ए के, तो ये सेकंड वेक्टर होगा और बी को हमने रिजॉल्व नहीं किया तो ये फर्स्ट वेक्टर है। जिस तरह से पहले केस में ए को रिजॉल्व नहीं किया था, बी को रिजॉल्व किया था, तो ए फर्स्ट था, ये सेकंड था। तो अब बी को रिजॉल्व नहीं किया, ए को रिजॉल्व किया तो बी फर्स्ट है और ए सेकंड है। बी डॉट ए, इसको क्या पढ़ेंगे, equal to B, what's a B, magnitude of a vector B into bracket में क्या लिखा है, projection of a A on B. ये स्टूडेंट जो है ना A cos theta, this is a projection of a vector A along the direction of a vector B. इसको आप यूं भी पढ़ सकते हैं, projection of A on B को आप यूं भी पढ़ सकते हैं, the magnitude of a vector A along the direction of a vector B. ये जो है ना स्टूडेंट ए कॉस थीटा, आप इसको यूं भी पढ़ सकते हैं, the magnitude of a vector A along the direction of a vector B. तो इसकी यहाँ पे वैल्यू अगर पुट करें, projection of a on B जो कि ए कॉस थीटा, तो ये हो जाएगा B into A cos theta, तो इसको हम लिख सकते हैं ए बी कॉस थीटा। तो आप लोग यहाँ पे देखें, what is a magnitude of a vector A, what is a B magnitude of a vector B, and what's a cos theta, theta is the angle between vector A and B. तो ये मेरे पास student dot product of two vector है। तो आपने यहाँ पे देखा, मैंने यहाँ पे ए डॉट बी फाइंड किया या बी डॉट ए फाइंड किया, ऑर्डर ऑफ मल्टीप्लिकेशन चेंज किया दोनों वेक्टर का, पहले ए को फर्स्ट माना, बी को सेकंड माना, फिर बी को फर्स्ट माना, ए को सेकंड माना। तो दोनों केसेस में मेरे पास जो रिजल्टेंट था स्टूडेंट वो A B cos theta, A B cos theta वो सेम ही था। अगर इसकी एग्जांपल यूज करें हम लोग, dot product की कोई एग्जांपल ले लें, तो हमारे पास इसकी बेस्ट एग्जांपल जो है वो वर्क डन की है। वो कैसे है, आइए उसको देखते हैं। ये मेरे पास एक ब्लॉक है स्टूडेंट जिसका मैस है यहाँ पे एम, इस पे किसी थीटा एंगल पे फोर्स अप्लाई किया है मैंने, ठीक है। जब मैंने थीटा एंगल पे फोर्स लगाई है, इसने डिस्प्लेसमेंट कवर करना है हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में, हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट कवर करता है, जबकि फोर्स जो है वो किसी थीटा एंगल पे लग रही है। तो मैं क्या करूंगा, फोर्स के कंपोनेंट यहाँ पे बना दूंगा। फोर्स के जो कंपोनेंट बनेंगे, एफ के हेड पे गया, ड्रा किया नॉर्मल, ये एफ का एफ साइन थीटा हो गया, और जिस एक्सिस पे नॉर्मल ड्रा किया है ऑरिजिन से वहां तक वो हो गया उसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट, जिसको हम लोग नाम देंगे F cos theta का। तो यहाँ पे वर्क डन जब हम लोग निकालना चाहते होते हैं स्टूडेंट, वर्क डन की कंडीशन ही यही है कि जब आप किसी ऑब्जेक्ट पे फोर्स लगाएं और वो ऑब्जेक्ट उस अप्लाइड फोर्स की डायरेक्शन में कोई डिस्प्लेसमेंट कवर करे तो फोर्स और डिस्प्लेसमेंट का जो प्रोडक्ट है उसको हम लोग नाम देते हैं वर्क डन का। तो देखिए ज़रा गौर से, मैस जो है मूव कर रहा है अलोंग एक्स एक्सिस, ये डिस्प्लेसमेंट इस डायरेक्शन में है ना हॉरिजॉन्टल, जबकि फोर्सेस दो तरह की हैं, एक वर्टिकल है एक हॉरिजॉन्टल। अब देखिए कौन सा कंपोनेंट ऑफ फोर्स यहाँ पे एक्टिव है। अगर ये एफ साइन थीटा एक्टिव होता तो ये मैस, ये ब्लॉक, इसका डिस्प्लेसमेंट वर्टिकली अपवर्ड होता, क्योंकि फोर्स की डायरेक्शन एफ साइन थीटा की डायरेक्शन ऊपर है, तो ये ऊपर नहीं जा रहा, हॉरिजॉन्टल जा रहा है। डी इसका डिस्प्लेसमेंट हॉरिजॉन्टल के अलोंग है, तो mean F cos theta active है, क्योंकि F cos theta along the direction of displacement है। तो इस केस में हम लोग जब वर्क डन निकालेंगे, वर्क डन हमारे पास हो जाएगा D into F cos theta. What is the D? The magnitude of a displacement into component of a force along the direction of a force. F cos theta is the component of a force along the direction of a displacement. इसको आप यूं सिंपली लिख सकते हैं W is equal to F D cos of theta. अब cos theta है, ज़ाहिर सी बात है ये dot product है और इन दोनों का जो रिजल्टेंट हमारे पास वेक्टर रिजल्टेंट जो क्वांटिटी होगी स्टूडेंट फोर्स और डिस्प्लेसमेंट के प्रोडक्ट की, वो एक स्केलर होगी, तो ज़ाहिर सी बात है वर्क जो एक स्केलर क्वांटिटी होगी। इसको आप यूं भी लिख सकते हैं, अगर कॉस थीटा रिमूव करें W is equal to F dot D, क्योंकि कॉस थीटा रिमूव कर दिया, ये dot product है, ये हो जाएगा एफ डॉट डी। तो ये इसका बेसिक इंट्रो है। आइए अब हम लोग स्टार्ट करते हैं characteristics of the dot product. Dot product की कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, वेरी इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन है ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो इसको स्टार्ट करते हैं। स्केल, इसकी पहली कैरेक्टरिस्टिक जो है स्टूडेंट वो है scalar product is a commutative. जो scalar product है ना वो कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी को ओबे करता है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि प्रीवियसली हम लोग देख चुके हैं, हमने ए डॉट बी निकाला या बी डॉट ए निकाला, दोनों केसेस में हमारे पास जो रिजल्ट था ए बी कॉस थीटा या ए बी कॉस थीटा वो सेम था। इसका मतलब ये है जो मल्टीप्लिकेशन ऑफ टू वेक्टर है वो ऑर्डर पे डिपेंड नहीं करता। आप ए डॉट बी निकाल लें, बी डॉट ए निकाल लें, उसका जो आंसर होगा स्टूडेंट आप ए डॉट बी निकाल लें या बी डॉट ए निकाल लें, जो आंसर होगा वो सेम होगा A B cos of theta. It means that scalar product of two vector obey the commutative property of multiplication. अब हम लोग बात करते हैं second characteristics of the dot product, वो है dot product of a two perpendicular vector.
दो परपेंडिकुलर वेक्टर का हम लोग dot product निकालेंगे। परपेंडिकुलर मीन राइट एंगल, दो ऐसे वेक्टर जो आपस में राइट एंगल होंगे या आपस में एक दूसरे के साथ नाइन्टी के एंगल बना रहे होंगे। तो ये मेरे पास दो वेक्टर हैं ए और बी, दोनों के दरमियान में जो एंगल यहाँ पे सबटेंड हुआ है स्टूडेंट वो है नाइन्टी डिग्री। तो ये दोनों परपेंडिकुलर हैं। आई इस केस में हमारे पास dot product कैसा होगा, A dot B is equal to A B cos of theta, theta की जगह पे नाइन्टी पुट किया तो स्टूडेंट जो हमारे पास कॉस नाइन्टी होता है वो इक्वल होता है हमारे पास जीरो के। तो जब यहाँ पे कॉस नाइन्टी की वैल्यू जीरो पुट की जाएगी, ए इंटू बी के साथ जीरो मल्टीप्लाई होगा तो रिजल्टेंट हमारे पास ए डॉट बी जो है स्टूडेंट वो इक्वल हो जाएगा जीरो के। तो हम लोग बोल सकते हैं the dot product of a two perpendicular vector is equal to zero. दो राइट एंगल परपेंडिकुलर वेक्टर का अगर हम लोग डॉट scalar product लें तो वो जीरो के इक्वल होता है। तो ये हमारे पास इसका रिजल्ट हो गया। अब अगर हम लोग बात करें in term of a unit vector, the dot product of a two perpendicular vector in term of a unit vector, हम लोग दो यूनिट वेक्टर का dot product किस तरह से निकालेंगे जो आपस में परपेंडिकुलर होंगे स्टूडेंट। तो ये मेरे पास तीनों डायमेंशंस में एक्स एक्सिस के along unit vector i cap, y axis के अलोंग जे कैप और जी एक्सिस के अलोंग के कैप हो गया। अब इनका dot product हम लोग निकालेंगे। देखिए जरा कैसे, i dot j, i dot j, देखिए इसको लिखेंगे हम लोग यहाँ पे लिख रहे थे ए डॉट बी, तो magnitude of A magnitude of a B into theta, A dot B A dot B mean इसको जब इक्वल लिखेंगे तो magnitude of A and magnitude of a B और एंगल लिख देंगे, थीटा की वैल्यू पुट कर देंगे। सेम ये केस यहाँ पे यूज करेंगे I dot J. अब आई की मैग्नीट्यूड क्या है, आई यूनिट वेक्टर है, मैग्नीट्यूड है वन, जे यूनिट वेक्टर उसकी मैग्नीट्यूड भी वन, वन इंटू वन, और I dot j, I dot j में एंगल नाइन्टी है तो कॉस नाइन्टी, कॉस नाइन्टी होता है जीरो के इक्वल, तो I dot J का आंसर जो है वो स्टूडेंट वन जब जीरो से मल्टीप्लाई होगा तो वो जीरो के इक्वल ही होगा। सिमिलरली अगर हम लोग नेक्स्ट इसको फाइंड करें जे डॉट के, अब जे कौन सा वेक्टर है, यूनिट वेक्टर मैग्नीट्यूड वन, के की कौन सा वेक्टर है, यूनिट वेक्टर, इसकी मैग्नीट्यूड भी one into cos of theta कितना है, जे के में जे के जे वाई एक्स के वाई एक्स के अलॉन्ग है, के जी एक्स के अलॉन्ग है, एंगल ज़ाहिर सी बात है नाइन्टी डिग्री होगा, कॉस नाइन्टी जीरो के इक्वल होगा, तो इसका रिजल्टेंट भी कितना हो जाएगा, जीरो के इक्वल होगा। सेम अगर हम लोग बात करें के डॉट I की या, या I dot के की बात कर लें तो उस केस में के की क्या मैग्नीट्यूड है वन, आई कितना है उसका मैग्नीट्यूड भी वन है, angle K dot I, K Z axis के अलॉन्ग है और आई एक्स एक्सिस के अलॉन्ग है, ज़ाहिर सी बात है एंगल नाइन्टी डिग्री होगा और कॉस नाइन्टी इन दोनों वन को जीरो कर देगा तो इसका रिजल्टेंट भी जीरो हो गया। यहाँ से हमने क्या सीखा कि अगर हम लोग दो यूनिट वेक्टर का जो कि आपस में परपेंडिकुलर हैं dot product लें, चाहे हम लोग I dot J ले लें, जे डॉट के ले लें या के डॉट I ले लें या I dot के ले लें, वो हमेशा जीरो के इक्वल होगा।
अब नेक्स्ट हम लोग कैरेक्टरिस्टिक की तरफ मूव करते हैं, तो नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक है student dot product of two parallel vectors. हम लोग दो पैरेलल वेक्टर का dot product फाइंड करेंगे। पैरेलल वेक्टर मीन ऐसे दो वेक्टर जो आपस में साइड बाय साइड हो सकते हैं, ठीक है, जो एक ही डायरेक्शन के अलोंग होंगे। Parallel mean directed along a same direction. दो वेक्टर जो आपस में सेम डायरेक्शन के अलोंग मूव कर रहे हों उनको हम लोग पैरेलल का नाम देंगे। तो उस केस में जाहिर सी बात है जब दो वेक्टर पैरेलल होते हैं स्टूडेंट तो एंगल होता है जीरो डिग्री के इक्वल। तो ये हमारे पास A dot B is equal to A B cos of theta, parallel vector है तो थीटा की वैल्यू होगी जीरो डिग्री। जब जीरो डिग्री पुट करेंगे स्टूडेंट तो हमारे पास कॉस जीरो जो होता है वो इक्वल होता है हमारे पास वन के इक्वल। तो यहाँ पे इसकी वैल्यू पुट करेंगे A B into cos zero one के इक्वल, तो ये हमारे पास रिजल्टेंट जो है सिंपली आ जाएगा A into B into one. तो वन मल्टीप्लाई हो रहा है तो इसका रिजल्टेंट नहीं चेंज होगा, तो ये हो जाएगा ए इंटू बी। तो यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं the dot product of a two parallel vector is equal to a maximum. अगर हम लोग दो पैरेलल वेक्टर का dot product ले लें तो वो ए बी के इक्वल होगा, और इसको हम लोग पढ़ते हैं मैक्सिमम, पॉजिटिव मैक्सिमम इसको बोलते हैं स्टूडेंट। इसके साथ पॉजिटिव आ रहा है, ए बी पॉजिटिव। ये पॉजिटिव क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि हम लोग दो वेक्टर का प्रोडक्ट लें जो कि एंटी पैरेलल वेक्टर हूं तो उनका जो dot product है होता वो भी मैक्सिमम है, ए बी होता है, लेकिन साथ में नेगेटिव साइन आ रहा होता है, तो इसको मैं पॉजिटिव बोल दूंगा। The dot product of a two parallel vector is equal to positive maximum, या मैक्सिमम बोल दें या पॉजिटिव साथ लगा दें तो कोई मसला नहीं है। अब सेम देखिए नेक्स्ट कंडीशन है when theta is equal to one eighty degree. इसका मतलब ये है कि जब दो वेक्टर ए और बी आपस में एंटी पैरेलल हों, मीन ए अगर इस डायरेक्शन में डायरेक्टेड है तो यहाँ पे ओरिजिन और बी इस डायरेक्शन में है, ए और ये बी और ये उनका एंगल जो कि हो जाएगा वन एटी डिग्री। ये केस होगा एंटी पैरेलल का। उस केस में अगर हम लोग A dot B A B cos theta one, theta की जगह पे वन एटी पुट करें, जो कॉस वन एटी है स्टूडेंट वो इक्वल होता होता है माइनस वन के, तो ये हो जाएगा हमारे पास रिजल्टेंट माइनस ए बी। अगर हम लोग दो एंटी पैरेलल वेक्टर का dot product लें तो वो मैक्सिमम ए बी तो होता है, लेकिन कैसा होता है, नेगेटिव मैक्सिमम होता है। कैसा होता है? अगर दो एंटी पैरेलल वेक्टर का dot product हम लोग फाइंड करें तो वो मैक्सिमम नेगेटिव होता है, नेगेटिव मैक्सिमम होता है। हम लोग नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक की तरफ मूव करते हैं तो वो है in term of a unit vector, the dot product of a parallel vector in term of a unit vector. जिस तरह से हम लोगों ने परपेंडिकुलर प्रोडक्ट परपेंडिकुलर वेक्टर का dot product लिया है, सेम हम लोग पैरेलल वेक्टर का भी dot product लेंगे in term of a unit vector. देखिए unit vector I dot I mean I I दोनों एक्स एक्सिस के अलॉन्ग हैं, ठीक है, दोनों सेम डायरेक्शन के अलॉन्ग हैं। आई की मैग्नीट्यूड वन, और इस आई की मैग्नीट्यूड वन और यहाँ पे कॉस दोनों के दरमियान में एंगल कितना होगा, आई आई दोनों एक्स के अलोंग है, मीन पैरेलल है, एंगल हो जाएगा जीरो डिग्री और कॉस जीरो होता है वन, तो ये इसका आंसर हो जाएगा one. Same j dot j, magnitude of a j unit vector one and magnitude of a j unit vector is equal to one into angle between them zero, क्योंकि दोनों जे जे दोनों वाई एक्सिस के अलोंग डायरेक्टेड हैं तो इसका कॉस जीरो हो जाएगा वन, तो इसका आंसर भी आ गया वन। अब k dot k, k mean z axis के अलोंग दोनों वेक्टर हैं, unit vector k unit vector है, मैग्नीट्यूड होगी वन, दूसरा भी के यूनिट वेक्टर है, मैग्नीट्यूड होगी वन और एंगल कितना है, दोनों z axis के अलोंग हैं, तो cos zero और cos zero equal हो जाएगा हमारे पास वन के। तो यहाँ पे आप लोगों ने देखा अगर हम लोग दो पैरेलल यूनिट वेक्टर का dot product लेते हैं, चाहे I dot I है, जे डॉट जे है, के डॉट के है, उसका आंसर हमें मैक्सिमम वन के इक्वल मिलता है। सिमिलरली अगर हम लोग दो यूनिट वेक्टर जो कि आपस में राइट एंगल है, परपेंडिकुलर हैं, उनका dot product लें तो हमारे पास जीरो के इक्वल आ रहा था। नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक है हमारे पास स्टूडेंट scalar product की, वो है सेल्फ प्रोडक्ट। ठीक है, अगर हम लोग एक वेक्टर को उसी वेक्टर के साथ मल्टीप्लाई करें, मीन सपोज करें वेक्टर ए है उसी वेक्टर ए के साथ मल्टीप्लाई हो रहा है, तो इसको हम बोलेंगे सेल्फ प्रोडक्ट। तो इसको अगर हम लोग लिखें A dot A magnitude of A into magnitude of A into cos of theta. देखिए दोनों दोनों वेक्टर सेम है, ए डॉट ए मीन एक ही वेक्टर डबल टाइम मल्टीप्लाई हो रहा है, तो मीन आपस में इनमें एंगल कितना होगा, ए है, ठीक है, ए के साथ ही मल्टीप्लाई हो रहा है तो मीन पैरेलल वेक्टर है, एंगल होगा जीरो डिग्री, तो कॉस जीरो ये इक्वल हो जाएगा, कॉस जीरो वन के इक्वल होता है student, cos zero degree is equal to one, तो ए डॉट ए जो है स्टूडेंट वो इक्वल हो जाएगा ए इन टू ए के इक्वल, क्योंकि वन साथ मल्टीप्लाई आ रहा है तो ये इसको लिखेंगे ए स्क्वायर के इक्वल। तो हम बोल सकते हैं the self product of the dot product of a vector, the self product is equal to the square of a magnitude of a vector. अगर scalar product में हम लोग एक वेक्टर का सेल्फ प्रोडक्ट लें तो वो उसकी मैग्नीट्यूड के स्क्वायर के इक्वल होगा, मीन इसकी मैग्नीट्यूड ए थी तो ये ए का स्क्वायर हो जाएगा। सेकेंडली लास्ट कैरेक्टरिस्टिक की तरफ मूव करते हैं, characteristic number five, the dot product in term of a rectangular component. हम लोग दो वेक्टर को उनके रेक्टेंगुलर कंपोनेंट में किस तरह से मल्टीप्लाई कर सकते हैं, उनका dot product किस तरह से फाइंड कर सकते हैं, ये आइए हम लोग नेक्स्ट मूव करते हैं। सिमिलरली मैंने लेफ्ट साइड पे लिखा है A vector dot B vector, A dot B is equal to, अब ए के रेक्टेंगुलर कंपोनेंट थ्री डायमेंशनल में कितने हो सकते हैं, तीन हो सकते हैं, A X, A Y, A Z.
और सिमिलरली बी वेक्टर है, इसके भी rectangular component in three dimensional rectangular coordinate system में तीन ही हो सकते हैं, B X, B Y, B Z। तो यहाँ पे मैंने लिख दिया ए के rectangular component A X I cap plus A Y J cap plus A Z K cap dot B के rectangular component B X I cap plus B Y J cap plus B Z K cap. अब मल्टीप्लाई करना है, dot product है, तो हम लोग पहले ए एक्स को लेंगे, इस सारे के साथ मल्टीप्लाई करेंगे B X B Y B Z के साथ, मल्टीप्लाई सेम हो जाएगा लेकिन जो यूनिट वेक्टर हैं वो डॉट की फॉर्म में आ जाएंगे। देखें कैसे, देखें ए एक्स को इस हिसाब से मल्टीप्लाई करते हैं, ये हो जाएगा A X B X I dot I plus A X, जब इस बी वाई के साथ मल्टीप्लाई होगा तो ए एक्स बी वाई, इसका यूनिट वेक्टर है आई कैप, इसका यूनिट वेक्टर है जे कैप, तो I dot J हो जाएगा, प्लस ए एक्स बी जी के साथ मल्टीप्लाई होगा A Z B Z, A X का यूनिट वेक्टर है आई कैप और बी जी का है के कैप, तो I dot के हो जाएगा। सिमिलरली अगर हम लोग मल्टीप्लाई करें, अब बी जी के साथ ए सब के साथ मल्टीप्लाई हो गया, अब ले लेते हैं A Y, A Y B X के साथ मल्टीप्लाई होगा, इसका यूनिट वेक्टर है जे कैप, इसका यूनिट वेक्टर है आई कैप, तो ये हो जाएगा A Y B X J dot I plus A X B Y के साथ ए वाई बी वाई के साथ मल्टीप्लाई होगा, A Y B Y J cap J cap, तो ये हो जाएगा A Y B Y J dot J plus A Y B B Z J dot K. Similarly अब ए वाई भी मल्टीप्लाई हो गया, मल्टीप्लाई करेंगे ए जी को सब के साथ, सबको मल्टीप्लाई कर देना है, ए जी को B X B Y B Z के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, लेकिन जो ई ए जी का यूनिट वेक्टर होगा वो B X B Y B Z के साथ डॉट में लिखा जाएगा। स्टूडेंट देखें कैसे, A Z B X K dot I, A Z B Y K dot J, A Z B Z K dot K, ये साथ में प्लस ही आएगा क्योंकि इधर साइन प्लस के आ रहे हैं सबके साथ। तो देखिए आपको पता है I dot I, J dot J, K dot K one के इक्वल होता है, बाकी जितने भी परपेंडिकुलर यूनिट वेक्टर होंगे उनका प्रोडक्ट जो है, dot product जो है वो जीरो के इक्वल होता है। तो हम बोलेंगे यहाँ से ये I dot I, ये जे डॉट जे और ये के डॉट के, ये वन के इक्वल होंगे, बाकी I dot J, I dot K, J dot I, J dot K, K dot I, K dot J, ये सब जीरो के इक्वल होंगे। तो ये सारी टर्म को जीरो कर देंगे तो हमारे पास ये सिर्फ बच जाएगा ए एक्स बी एक्स, इनके साथ होगा I dot I जो कि वन के इक्वल होगा, मैंने वन की वैल्यू पुट कर दी है, plus A Y B Y इसके साथ होता है जे डॉट जे, तो जे डॉट जे वन के इक्वल है, मैंने वैल्यू पुट कर दिया, मल्टीप्लाई कर दिया, plus A Z B Z into K dot K, K dot K one के इक्वल होता है, वैल्यू पुट कर दिया, तो हमारे पास ये सिंपल मैंने इसको आंसर, इसका आंसर यहाँ पे नोट कर दिया है। अब देखिए ए डॉट बी किसकी इक्वल होता है, ए डॉट बी इक्वल होता है हमारे पास ए बी कॉस थीटा के, तो मैंने डायरेक्ट ए डॉट बी की जगह पे ए बी कॉस थीटा लिख दिया है। अगर हम लोग एंगल फाइंड करना चाहें, थीटा फाइंड करना चाहें, स्टूडेंट मल्टीप्लाई तो कर लिया दो वेक्टर को in term of rectangular component, तो ये हो जाएगा A B cos theta is equal to A X B X A Y plus A Y B Y plus A Z B Z. अब कॉस थीटा फाइंड करना है, A dot B, A into B multiply हो रहा है तो ये इधर जाकर डिवाइड हो जाएगा, तो हमारे पास कॉस थीटा का वैल्यू आ जाएगा A x B x plus A y B y plus A z B z dividing by A b। ये ए बी क्या है, magnitude of a vector A and magnitude of a vector B। इस तरह से हम लोग ये A x B x A y B y A z B y find करके वेक्टर ए और बी की मैग्नीट्यूड फाइंड करके उनको प्रोडक्ट करके उनका मल्टीप्लाई करके अगर डिवाइड कर दें तो हमारे पास कॉस थीटा की कोई ना कोई वैल्यू आ जाएगी। हम लोग एंगल निकालना चाहते हैं थीटा, तो थीटा यही रहेगा, कॉस उधर जाकर इन्वर्स हो जाएगा। इस सारी वैल्यू का कॉस इन्वर्स ले लेंगे तो हमारे पास स्पेसिफाइड जो एंगल है ए डॉट बी का वो हमारे पास उस एंगल की वैल्यू आ जाएगी। तो ये हमारा आज का एक सिंपल सा टॉपिक था जो था scalar और dot product of a two vector. इसके साथ ही अल्लाह हाफिज़, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा।